राजस्थान के कालवा गांव में एक जाट किसान के घर पर एक बालिका ने जन्म लिया। उस बालिका का नाम कर्मा रखा गया। लोग उसे कर्माबाई पुकारते। कर्माबाई के पिता जीवन राम डूडी एक कृष्ण भक्त थे। उन्होंने अपने घर में ही मदन मोहन नाम से एक मंदिर भी बना रखा था। वह कृष्ण की पूजा और भोग लगाने के बाद ही अन्य काम करते थे। कर्मा प्रतिदिन ये सब देखती हुई बड़ी हुई थी। एक बार उसके पिता तीर्थ यात्रा पर गए और कृष्ण सेवा का भार कर्माबाई को दिया। अगले दिन वह उनकी सेवा में लग गई। उसने ज्वार की खिचड़ी बनाई और भगवान को भोग लगाया और अपने काम में व्यस्त हो गई। कुछ देर बाद उसने देखा कि खिचड़ी वैसी ही रखी हुई है, कृष्ण ने भोग नहीं लगाया। उसे लगा कि खिचड़ी शायद अच्छी नहीं बनी, इसी कारण भगवान को पसंद नहीं आई और उन्होंने भोग स्वीकार नहीं किया है। उसने प्रभु से कहा कि प्रभु, मुझे कुछ और बनाना नहीं आता, आप इसे ही स्वीकार कीजिए। ये कहकर उसने खिचड़ी में और थोड़ा अधिक गुड़ और घी मिला दिया। उसके बाद भी खिचड़ी वैसे ही बर्तन में पड़ी रही। अब कर्मा को गुस्सा आ गया और उसने कहा, यदि आप नहीं खाओगे तो मैं भी नहीं खाऊंगी। यह कहकर वह भी उस भूखी ही सो गई। अगले दिन उसने फिर से खिचड़ी का भोग बनाया और भगवान को लगाया। फिर उस दिन भी थाल वैसी की वैसी पड़ी रही। फिर उसने गुस्से में भगवान से कहा कि आप ऐसे हट क्यों कर रहे हैं? तभी उसके कानों में एक आवाज़ पड़ी, अरे कर्मा, तूने पर्दा तो लगाया ही नहीं तो मैं कैसे खाऊं? ये सुनकर उसने पर्दा लगा दिया। इसके बाद खिचड़ी की थाल बिल्कुल खाली हो गई। भोग खिलाने के बाद ही उसने भी खाया। इसके बाद से उसका नित्य नियम यही बन गया था। सुबह वह खिचड़ी बना, भोग लगाकर फिर अपना सारा काम किया करती। पिता के आने के बाद उसने सारी घटना की जानकारी दी। उसके पिता भी भगवान की इस लीला से हतप्रभ हुए। इसके बाद उन्होंने कर्मा को ही प्रभु की सारी जिम्मेदारी सौंप दी। इसी प्रकार कई वर्ष बीत गए। कर्मा के पिता डूडी राम के निधन के बाद कर्मा का उस गांव में जी नहीं लगा और वो अपने प्रभु को ले उड़ीसा के जगन्नाथपुरी में आ बसी। वो अब अपने सबसे पहले उठकर भोग बनाती, भोग लगाती, उसके बाद स्नान ध्यान करती। एक दिन स्वयं श्री कृष्ण एक बालक के वेश में आकर उससे भोजन याचना करने लगे। उसने बची हुई खिचड़ी उस बालक को खिलाई। बालक ने कहा, माता, यह खिचड़ी बड़ी स्वादिष्ट है। इसके बाद वो बालक प्रतिदिन आकर खिचड़ी खाकर जाने लगा। एक दिन कर्मा के द्वार पर एक पुजारी जी आए और उन्होंने जब ये जाना कि कर्मा बिना स्नान ध्यान किए ही भोग बनाती है और उसी प्रकार उसे प्रभु को अर्पित करती है, तो उन्होंने कर्मा को समझाया कि भगवान को बिना स्नान ध्यान किए भोग लगाना सही नहीं है और सुबह उठते ही पहले उससे स्नान और पूजा के बाद ही प्रभु को खिचड़ी का भोग लगाएं। इसके बाद से वह ऐसा ही करने लगी। ऐसा करने में उसे देर हो जाती और प्रभु बालक के रूप में खिचड़ी मांगने लगते। कर्मा के जल्दी जल्दी करने पर भी देर हो जाती थी। जल्दी जल्दी में खिचड़ी खाकर जगन्नाथ जी बालक रूप में बिना मुख धोए ही भाग जाते।
इधर कुछ दिनों से मंदिर के पुजारी भी यह देख के आश्चर्य में पड़े थे कि प्रभु के स्नान करने के बाद भी उनके मुख कमल पर ये खिचड़ी कैसे लगी रहती है। प्रभु ने स्वप्न में आकर पुजारी को सारी बात बताई। इसके बाद पुजारी जी ने उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे कर्माबाई को फिर से सुबह उठते ही खिचड़ी बनाने को कहलवाया, जिससे भगवान उचित समय पर भक्तों को दर्शन देने में उन्हें कोई कठिनाई न हो। इसी नीति कर्म में कर्मा एक दिन अपनी जीवन लीला इस धरती पर समाप्त कर प्रभु के धाम चली गई। उस दिन श्री जगन्नाथ जी के आंखों से अश्रु देखकर वहां के पुजारी और राजा ने हाथ जोड़कर पूछा कि प्रभु हमसे कोई भूल हो गई हो तो हमें क्षमा करें। उस रात सपने में आकर भगवान ने उनसे कहा कि आज कर्माबाई इस संसार से चली गई, अब उन्हें प्रतिदिन खिचड़ी कौन खिलाएगा। प्रभु की व्यथा और इच्छा को जानकर राजा और पुजारी ने यह नियम बनाया कि प्रभु को प्रतिदिन खिचड़ी का भोग लगाया जाएगा। इस प्रकार कर्माबाई की खिचड़ी खाकर प्रभु ने खिचड़ी को अपना प्रिय भोग बना लिया। इसे कहते हैं भगवान भक्त के वश में होते हैं। जय हो कर्माबाई की।